गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? बहुत सब अच्छे होंगे। आज हम देखेंगे इकतीस अक्टूबर 2018 आरपीएससी और यूपीएससी के परस्पेक्टिव से कौन कौन से करंट अफेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और एज यूजुअल जो हमारे लेक्चर सीरीज की शुरुआत में हम लास्ट लेक्चर के जो क्वेश्चन है उनके आंसर डिस्कस करते हैं और फिर उसके बाद में नेक्स्ट आज के करंट अफेयर देखेंगे। तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने तीन क्वेश्चन पूछे थे, उनके आंसर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पहला जो क्वेश्चन था कि भाई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, किसकी? World health organisation. World health organisation की एनवायरनमेंट पॉल्यूशन या एयर पॉल्यूशन पर, वायु प्रदूषण पर मीटिंग कहाँ हो गई? जिनेवा में। जिनेवा में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहली मीटिंग होगी किसके लिए, या पहला शिखर सम्मेलन होगा किसके लिए? वायु प्रदूषण और स्वास्थ्य के प्रभाव के लिए। दूसरा जो क्वेश्चन था कि जो सीवीसी है, सीवीसी की जो नियुक्ति है उसके अंदर एक समिति की सिफारिश पर सीवीसी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो उस सिफारिश समिति के अंदर एक तो प्रधानमंत्री होता है और दो सदस्य और कौन होते हैं? इसका जवाब भी आप सबने सही दिया, वेरी गुड। गृह मंत्री और विपक्ष के नेता इसके सदस्य होते हैं, यानी कि राजनाथ सिंह और मल्लिकार्जुन खड़गे इसके सदस्य भी हैं। इसके अलावा हमने पूछा था कि जो हमारी सी एस I R है इसने कौन से सस्ते पटाखे डेवलप किए हैं जो वायु प्रदूषण भी कर, करते हैं, तो उसमें श्वास है, सफल है और स्टार पटाखे, श्वास, सफल और स्टार पटाखे। तो ये तो हमारे लास्ट लेक्चर के क्वेश्चन थे। अब आज के लेक्चर सीरीज की कौन कौन सी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, एक बार हाईलाइट हाईलाइट उसके देखते हैं और फिर उनको डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले तो अखबार के पहले पन्ने पर राजस्थान के सभी अखबारों में बड़े बड़े फ्रंट पेज ऐड आए स्टेचू ऑफ यूनिटी, और आज डे भी है यूनिटी डे, तो उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि स्टेचू ऑफ यूनिटी क्या होती है और उसके बारे में संबंधित कुछ फैक्ट्स। सरदार पटेल जी ने कौन से आंदोलन के अंदर पार्टिसिपेशन किया था, कौन से कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, जो इन फ्यूचर में हमसे पूछे जा सकते हैं। अगला जो न्यूज़ है वो क्या है कि अखबार की अगर देखा हो तो एक फोटो और छपी कि वहाँ वित्त मंत्री अरुण जेटली जी बैठे और उनके साथ में आरबीआई के गवर्नर उर्जित पटेल जी और बहुत सारे लोग बैठे हुए। तो वो मीटिंग कौन सी काउंसिल की थी? Financial stability and development council. किसकी? वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की मीटिंग। तो ये वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की हाल ही में बैठक हुई है, तो ये क्या होती है, इसका काम क्या है, कौन कौन इसके सदस्य होते हैं, वो सारे फैक्ट इसके अंदर देखेंगे। इसके अलावा क्या है कि बैंकों से संबंधित कुछ बातें चल रही है, अखबारों के अंदर भी आ रही है कि भाई सरकार और आरबीआई के अंदर कोई डिस्प्यूट है, तो इसके तहत अपने एक छोटा सा टॉपिक देखेंगे और उसके अंदर देखेंगे कमर्शियल पेपर क्या होती है, कमर्शियल पेपर क्या होते हैं वो देखेंगे, लोन कैसे लेते हैं। और फिर लास्ट के अंदर हम देखेंगे कि भाई लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट आई है, लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट कौन जारी करता है, उस रिपोर्ट के अंदर क्या क्या बातें डिस्कस की, उससे संबंधित कुछ फैक्ट देखेंगे और एज यूजुअल लास्ट के अंदर हम आज के सवाल देखेंगे। तो सबसे पहले जो न्यूज़ है वो क्या है कि statue of unity, statue of unity कहाँ पर बनाई जा रही है? गुजरात के अंदर बनाई जा रही है, तो सबको पता है। किसकी है ये? सरदार वल्लभ भाई पटेल के। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में ये बात भी सबको पता होगी कि वो भारत के पहले गृह मंत्री थी, ठीक है। और 31 अक्टूबर को क्यों मनाया जा रहा है? क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म 31 अक्टूबर को आता है और एक सौ तैंतालीसवीं जयंती उनकी है, तो 31 अक्टूबर को, इसलिए इस स्टैचू ऑफ यूनिटी का अनावरण किया है। अब इससे कुछ संबंधित फैक्ट है जो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। पहला फैक्ट तो क्या है कि विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है, विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति कौन? Statue of unity. इसके बाद में दूसरे नंबर की मूर्ति कहाँ पर है? चाइना के अंदर है। और पॉसिबिलिटी हो सकती है कि चाइना तो कुछ दो चार सालों के अंदर दोबारा से फिर स्टैचू ऑफ यूनिटी से ज़्यादा ऊंची इमारत बना दे, क्योंकि चाइना ने जो इमारत बनाई वो स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो अमेरिका के अंदर है सबसे ऊंची थी, उससे ज़्यादा ऊंची बनाने के लिए चाइना ने अपने देश के अंदर बसंत मंदिर बुद्ध की मूर्ति बनाई, बसंत मंदिर बुद्ध की मूर्ति। तो और दूसरी बात क्या है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी के जो कारीगर या कंपनी थी वो भी कौन थी? चाइनीज थी। तो वो तो अलग पॉइंट है, अपने को इतना ध्यान रखना है कि सबसे ऊंची मूर्ति एक सौ बयासी मीटर। अभी इसकी हाइट एक सौ बयासी मीटर ही क्यों रखी गई, तो इसका भी एक रीजन है। 2011 में गुजरात सरकार ने इसका अभियान शुरू किया था लोहा के नाम से, और इसका एक सौ बयासी मीटर ऊंचाई इसलिए रखी गई क्योंकि गुजरात की विधानसभा में जो एमएलए हैं या कुल सदस्य वो कितने हैं? एक सौ बयासी। तो इसलिए इसकी ऊंचाई कितनी रखी गई है? एक सौ बयासी मीटर। अब ये कहाँ पर है? नर्मदा नदी पर है। नर्मदा नदी के पास राजपिल्ला, कौन सा पिल्ला? राजपिल्ला के पास साधु बेट द्वीप पर है। कौन से द्वीप पर है? साधु बेट। तो ये ध्यान रखना है कि कौन से आइलैंड पर स्टेचू ऑफ यूनिटी बनी हुई है, ये पूछा जा सकता है। साधु बेट पर स्टेचू ऑफ यूनिटी बनी हुई है, ठीक है। कौन से दो पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में स्थित है? तो सतपुड़ा और विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में स्थित है। ये line that is is very important क्योंकि साधु बेट आइसलैंड पर सिचुएटेड है और संधु और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में ये स्टेचू ऑफ यूनिटी स्थित है, ठीक है। 2011 में मोदी सरकार, मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे, तो उस टाइम राष्ट्रीय एकता ट्रस्ट उन्होंने बनाया था और उसी के तहत में फिर सोलह हज़ार नौ सौ गाँव में ये गए और वहाँ से सौ मिलियन टन लोहा लेकर के आए और वो सारे की सारी that is not important point fact. बस इतना ध्यान रखना है कि भाई 2011 से इसकी शुरुआत की थी राष्ट्रीय एकता ट्रस्ट के माध्यम से और लोहा अभियान चलाया था। अब इसकी मूर्तिकार कौन है, तो हमने कुछ दिन पहले हमारे लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था कि राम वी सुतार, राम वी सुतार को टैगोर पुरस्कार दिया गया है तीन लोगों के साथ में, ठीक है। तो पद्म विभूषण विजेता और टैगोर पुरस्कार प्राप्त करने वाले राम वी सुतार इसके मूर्तिकार हैं, तो उनका नाम भी अपने को पता होना चाहिए, राम वी सुतार ने ये मूर्ति बनाई है। और चीन की एक कंपनी जियोंगजी टोकनिक कंपनी जीटीक्यू, जीटीक्यू से इसकी सपोर्ट लिया गया। तो ये कुछ फैक्ट इससे संबंधित, इस मूर्ति से संबंधित है। सरदार पटेल के बारे में कुछ बात करें तो इनका जो सबसे बड़ा योगदान माना जाता है कि स्वतंत्रता के समय भारत के अंदर पाँच सौ बासठ रियासतें थी और उन सबको एक साथ जोड़ना, एकजुट करना थोड़ा डिफिकल्ट टास्क था और वो उस काम में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका इन्होंने निभाई सरदार पटेल जी ने। तो इसलिए इनको भारत के एकता का प्रतीक माना जाता है और इसीलिए इनके जन्मदिन को भारत सरकार ने एकता दिवस के रूप में, यूनिटी डे के रूप में सेलिब्रेट करने का निर्णय लिया था और इसी दिन पर ये स्टेच्यू ऑफ यूनिटी का इनॉग्रेशन इन्होंने किया है।
सरदार पटेल के बारे में देखें तो 1917 के अंदर कांग्रेस से जुड़ गए थे और गुजरात सभा के सचिव बने। उसके बाद 1918 में उन्होंने नो टैक्स अभियान चलाया। कौन सा अभियान चलाया? नो टैक्स भी किसान टैक्स नहीं देंगे क्योंकि बाढ़ आ गई थी गुजरात के अंदर, वहाँ पर किसानों ने और इस के अंदर शांतिपूर्ण आंदोलन उन्होंने किया नो टैक्स अभियान के। और फिर किसानों के साथ आने से उनको किसकी उपाधि दे दी गई? सरदार की उपाधि दी गई। किसकी उपाधि दी गई? सरदार की उपाधि दी गई। ठीक है, उसके बाद में उन्होंने असहयोग आंदोलन के अंदर भी पार्टिसिपेट किया और फिर 1928 के अंदर बारदोली के अंदर उन्होंने फिर से सत्याग्रह किए। तो बारदोली सत्याग्रह के लिए इनका नाम ज़्यादा फेमस है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का योगदान रहा बारदोली सत्याग्रह के अंदर 1928 में, उसके लिए ज़्यादा फेमस इनका नाम है। तो ये अपने को ध्यान में रखना है कि बारदोली सत्याग्रह। और दूसरा किसके अंदर 1931 का जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था कराची सत्र, उसकी अध्यक्षता की थी किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो ये भी इंपॉर्टेंट भाई, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो वो 1931 का कराची अधिवेशन था, उसकी अध्यक्षता की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। ठीक है, तो ये फैक्ट्स अपने को कुछ ध्यान में रखने हैं। जेल में थे और फिर वो गांधी इरविन समझौता हुआ तो उन्नीस सौ इकतीस में, उसके तहत इनको छोड़ दिया गया। तो वो तो that is not too much important. अगले जो न्यूज है वो क्या है? Financial stability and development council F S D F S D C, वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद। पहली बात तो इसका गठन कब किया गया? 2010 के अंदर इसका गठन किया गया था। क्यों इसका गठन किया गया है कि भाई वित्तीय स्थिरता बनाए रखने के लिए, जैसे इसका नाम है वित्तीय स्थिरता एवं विकास परिषद, ठीक है। इसके अलावा जो इंटर रेगुलेटरी है, अंतर नियामक यानी कि आरबीआई है, ठीक है, इसके अलावा पेंशन नियामक विभाग है, तो इंटर रेगुलेटरी कोऑर्डिनेशन समन्वय बनाने के लिए और वित्तीय क्षेत्र के अंदर विकास को बढ़ावा देने के लिए, तंत्र को मजबूत करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर ढाका ढांचा बनाने के लिए इसकी स्थापना की गई। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है कि भाई 2010 में इसकी स्थापना की गई थी। इसके अंदर कौन कौन होता है? तो इसका जो चेयरमैन होता है वो केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं, यानी कि अभी इस वित्तीय स्थिरता परिषद का चेयरमैन कौन है? अरुण जेटली भाई। कौन है? अरुण जेटली भाई। और इसका डिप्टी चेयरमैन कौन होता है? आरबीआई के गवर्नर होते हैं। तो आरबीआई का गवर्नर इसका उपाध्यक्ष होता है। तो अभी इसका उपाध्यक्ष कौन? उर्जित पटेल भाई। कौन है? उर्जित पटेल भाई इसके उपाध्यक्ष हैं वित्तीय स्थिरता एवं विकास परिषद। और इसके अंदर कौन कौन होते हैं? इसके अंदर आर्थिक मामलों विभाग के सचिव होते हैं, इसके अलावा मुख्य आर्थिक सलाहकार भी होता है, इसके अलावा जो हमारा सेबी है, भारतीय प्रतिभूति विनियामक बोर्ड, उसका अध्यक्ष भी होता है। इसके अलावा बीमा जो इरडा होता है उसका अध्यक्ष भी होता है। इसके अलावा पीएफआरडी पेंशन निधि, वो उसके अध्यक्ष भी होते हैं। इसके अलावा जो दिवालियापन है, दिवालियापन बोर्ड के अध्यक्ष भी होते हैं। इस बार इसकी खास बात क्या है कि इसके अंदर जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक मिनिस्ट्री है, वो इलेक्ट्रॉनिक मिनिस्ट्री है, उसके सचिव को भी इसके अंदर शामिल किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है भाई, कोई किस कौन से मंत्रालय के सचिव को शामिल किया गया, इलेक्ट्रॉनिक और कम्युनिकेशन मंत्रालय उसके सचिव को इसके अंदर शामिल किया गया है। बाकी इतने सारे नाम तो याद रखने की जरूरत नहीं है। तो ये काम क्या करती है? विकास को बढ़ावा देना, वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने का काम करती है कौन? Financial stability and development council. अगली जो न्यूज है वो क्या है कि भाई कमर्शियल पेपर, कमर्शियल पेपर क्या है? एक तरह से प्रोमिसरी नोट है। जैसे अपन इलेक्शन वो इलेक्ट्रोल बॉन्ड के बारे में बताया था कि एक कागज है और उसके ऊपर लिख के दे दिया जाता है कि भाई ये सात दिन के अंदर आप उधार ले सकते हो पैसा। अब इसका क्या करते हैं, मनी मार्केट के अंदर कोई किसी कंपनी यानी तुमने कंपनी खोली और तुम्हें पैसे की ज़रूरत पड़ गई तो वो फिर कमर्शियल पेपर के द्वारा आप मार्केट्स के अंदर पैसा उठा सकते हो। कमर्शियल पेपर क्या है कि एक प्रोमिसरी नोट है जिसके द्वारा मार्केट से आप पैसे उठा सकते हो। कितने टाइम के लिए? कम टाइम के लिए, एक वर्ष से मैक्सिमम एक वर्ष, मैक्सिमम एक वर्ष तक आप मार्केट से लोन ले सकते हो एक कागज़ पर लिख करके कि भाई ये कागज़ लो और मेरी कंपनी एक वर्ष के बाद में ये कागज़ मुझे वापस दे देना और इतना ब्याज ले लेना या फिर इसका इतना बट्टा ले लेना। तो उससे इसको बोलते हैं क्या? कमर्शियल पेपर। अब ये ज़्यादा प्रचलन में आ रहे हैं एज कंपेयर टू बैंक से लोन लेने की तुलना में। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि बैंक के अंदर जो ब्याज की दरें हैं वो महंगी है एज कंपेयर टू अभी मार्केट के अंदर ब्याज की दरें। नोटबंदी के बाद में मार्केट के अंदर एकदम से लिक्विडिटी बढ़ गई है, तरलता बढ़ गई है, पैसे ज़्यादा मार्केट के अंदर आ गए और बैंकों के अंदर पैसे कम है। तो इसलिए क्या है कि बैंकों की ब्याज दर तो क्या थोड़ी ऊंची है और मार्केट के अंदर ब्याज दर क्या थोड़ी नीची है, तो इसलिए लोग किधर जा रहे हैं? वाणिज्य पेपर की तरफ जा रहे हैं, कमर्शियल पेपर की तरफ जा रहे हैं लोन लेने के लिए। और इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि इसके जो मैच्योरिटी पीरियड है, कितने टाइम तक आप लोन ले सकते हो? एक साल तक। और इसकी सबसे ड्रॉबैक क्या है कि ये कमर्शियल पेपर से मार्केट से लोन तभी उठा सकते हो जब लोगों के पास पैसा हो, तरलता हो मार्केट के। मान लो लोगों के पास पैसा ही नहीं हो और फिर तुम मार्केट के अंदर जारी करो भाई लो ये मैं पेपर पर लिख कर देता हूँ, मेरी कंपनी के लिए पैसा दो, कोई भी तुम्हें पैसा नहीं देगा। तो ये क्या है कि एक असुरक्षित माध्यम है, वाणिज्य पेपर क्या है, एक असुरक्षित माध्यम है धन का। इसके अलावा जो सबसे लास्ट में है वो क्या है, द्विवार्षिक living planet report. Living planet report, इतना ध्यान रखो, लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट। पहली बात तो ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट जारी करता है W W F, world wide fund. अब ये वर्ल्ड वाइड फंड क्या है? एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, एनजीओ है। कब इसकी स्थापना हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी। कब इसकी स्थापना हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ में। कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है? स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर। कहाँ पर? स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या है? रेड पांडा इसका प्रतीक चिन्ह है। क्या? रेड पांडा इसका प्रतीक चिन्ह। और ये जारी करता है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, कितने साल में? हर दो साल के अंदर जारी करता है। इस बार इसने लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट 2018 जारी किया और इसमें बताया गया कि भाई 1970 से 2014 के बीच में वन्य जीव आबादी जो वाइल्ड है आबादी, उसके अंदर 60% तक की कमी आ गई। That is, तो इस रिपोर्ट का कितने साल के अंदर जारी करता है? दो साल के अंदर जारी करता है वर्ल्ड वाइल्ड फंड। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ के अंदर हुई थी। कहाँ इसका मुख्यालय? स्विट्जरलैंड। इसके अलावा ये दो रिपोर्ट और जारी करता है, world living planet index, world living planet index, living planet index L P I, living planet index भी जारी करता है कौन? World wide fund. और इसके अलावा जारी करता है बायोलॉजिकल फुटप्रिंट या इकोलॉजिकल फुटप्रिंट। क्या? इकोलॉजिकल फुटप्रिंट, कौन सा प्रिंट? फुटप्रिंट। इकोलॉजिकल फुटप्रिंट क्या होता है कि एक मनुष्य के लिए पर्यावरण के अंदर कितना स्पेस होना चाहिए, मनुष्य की प्रकृति से कितनी नीड है, वो बताता है इकोलॉजिकल फुटप्रिंट। तो ये अपने कुछ फैक्ट इसके बारे में ध्यान में रखने हैं। एज यूजुअल जो हम सवाल पूछते हैं आप लोग उसका बड़े उत्साह से जवाब देते हैं। होप सो इसी तरह से आप जवाब देते रहेंगे और इसका बेनिफिट आपको भी मिलेगा और हमारी टीम का मोटिवेशन बना रहेगा। तो जो आज का जो पहला सवाल है वो ये है कि भाई Living planet index report, living planet index report कौन जारी करता है? लिविंग प्लेनेट इंडेक्स रिपोर्ट कौन जारी करता है? दूसरे जो रिपोर्ट, दूसरा जो क्वेश्चन है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कांग्रेस के कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कांग्रेस के कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? और तीसरा जो क्वेश्चन है, F S D C financial stability development council, वित्तीय स्थिरता एवं विकास परिषद का उपाध्यक्ष कौन होता है? डिप्टी चेयरमैन कौन होता है? आप सभी इसके जवाब देने की कोशिश करें। Thank you, thank you so much.